स्वागत है आपका अनऑफिशियल Karyalay के आज के इस वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आपको सिखाऊँगा कि आप कैसे एक Unit Converter बना सकते हैं, जिसमें आप कोई भी यूनिट से किसी भी यूनिट में नंबर्स को कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक time converter ओपन किया हुआ है। यहाँ पर अगर आप ईयर को डे में कन्वर्ट करना है तो वो भी हो जाएगा ऑटोमेटिकली। यहाँ पर मैंने एक स्पिन बटन बनाया हुआ है जिससे कि आप अपने जो नंबर्स हैं उसको up या डाउन कर सकते हैं। फिर यहाँ से मैंने कुछ बटन बनाई हुई हैं जिससे कि आप ऑटोमेटिकली अपने कन्वर्टर को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अभी मैं time convert converter पर हूँ, मुझे डिस्टेंस कन्वर्टर पर जाना है तो मैं सिर्फ सिंपली यहाँ पर क्लिक करूंगा और मैं डिस्टेंस कन्वर्टर पर आ जाऊंगा। यहाँ पर मैं वेट कन्वर्टर पर क्लिक करूंगा तो वेट कन्वर्टर पर चला जाऊंगा। तो इस तरह से मैंने इस वीडियो में बताया कि हम कैसे इस, इस बटन को बना सकते हैं अपने कन्वर्टर को चेंज करने के लिए। सिर्फ इतना ही नहीं, मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इन चार कन्वर्टर्स के अलावा भी अगर आपको कोई और कन्वर्टर बनाना है, टेम्परेचर कन्वर्टर, area converter या फिर अन्य कन्वर्टर, तो आप उसे कैसे बना सकते हैं। तो मैं आपको उसकी भी टिप्स शेयर करूंगा इस वीडियो में। तो अंत तक बने रहें। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी और आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर Subscribe करें और कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर शेयर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर Excel में एक ब्लैंक शीट ले ली हुई है और यहाँ पर हम अपने Unit Converter का पहले तो Template क्रिएट करना स्टार्ट करेंगे। मैं पेज को थोड़ा जूम कर ले रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा बेटर व्यू मिले। तो सबसे पहला जो कन्वर्टर हम बनाएंगे वो बनाएंगे वेट कन्वर्टर का। तो हम इन तीन सेल्स को सिलेक्ट करके मर्ज कर लेंगे, इसे हेडिंग दे देंगे वेट कन्वर्टर, फिर इसे एक बैकग्राउंड कलर देंगे थोड़ा डार्क ब्लू में, फॉन्ट कलर चेंज करके व्हाइट कर लेंगे, इसे बोल्ड कर लेंगे। अभी यूनिट टू Unit Converter होगा, इसके लिए हम यहाँ पर दो सेक्शंस बना लेंगे, यहाँ पर और यहाँ पर दो यूनिट्स ऐड करने के लिए। और बीच का जो सेक्शन होगा वो इक्वल टू का सेक्शन होगा। मान लीजिए हमें ग्राम इक्वल टू किलोग्राम में कन्वर्ट करना है, तो इस तरह से, तो यहाँ पर मैं इक्वल टू लिख लेता हूँ। उसके बाद इन दोनों बाकी के सेल्स में हम डेटा Validation लगाएंगे अपने यूनिट्स का। जैसे कि अगर मुझे यहाँ पर ग्राम चाहिए तो ग्राम, किलोग्राम, हमारे पास मल्टीपल यूनिट्स होते हैं वेट के अंदर ही, तो हम यहाँ पर दोनों ही सेल्स में डेटा Validation लगाएंगे और सभी उन यूनिट्स को कवर करेंगे जो कि वेट के अंडर आता है और Excel पे अवेलेबल है हमारे लिए। उसके बाद हम यहाँ पर एक स्पिन बटन ऐड कर देंगे, जिससे कि हम अपना नंबर जो भी हम एंटर करेंगे यहाँ पर, जैसे कि हमें 100 ग्राम को कन्वर्ट करना है किलोग्राम में, तो यहाँ पर हम एक स्पिन का बटन दे देंगे जिससे हम नंबर ऊपर नीचे कर सकते हैं उस बटन से। तो उस बटन को ऐड करने के लिए हम चले जाएंगे डेवलपर टैब पर, यहाँ पर इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये फॉर्म कंट्रोल्स के अंदर फोर्थ ऑप्शन है स्पिन बटन का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और उसे यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। हम कॉलम को एडजस्ट कर लेंगे थोड़ा सा। स्पिन बटन ऐड होने के बाद हम इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, सिलेक्ट करके फॉर्मेट कंट्रोल में चले जाएंगे। यहाँ पर हम मिनिमम वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू सेट कर सकते हैं, तो मैं इसे ऐसे ही रहने दे रहा हूँ, जीरो टू थर्टी थाउजेंड तक हम इसमें वैल्यू डाल सकते हैं। इंक्रीमेंटल चेंज का ये मतलब है कि हम, कि हमारा जो नंबर है वो कितने वैल्यू से बढ़े हर एक क्लिक के बाद। तो यहाँ पर वन है, तो मैं चाहता हूँ कि हर एक क्लिक पे वन का ही चेंज लाए, तो इसलिए मैं इसे भी अनचेंज रख रहा हूँ अभी के लिए। फिर हमें सेल लिंक करना है, तो मैं सेल लिंक पर आकर अपने इस सेल को सिलेक्ट कर लूंगा जहां पर हम वैल्यू डालेंगे, जिस वैल्यू को हमें कन्वर्ट करना है। तो इसको सिलेक्ट करके मैं ओके कर दूंगा। इसे एक बॉर्डर दे देंगे, ऑल बॉर्डर और आउटसाइड थिक बॉर्डर। फिर इसके बाद हम दूसरे कन्वर्टर्स बनाने के लिए इसी पेज को डुप्लीकेट कर लेंगे। राइट क्लिक करके टैब के ऊपर मूव और कॉपी के ऊपर क्लिक करेंगे मूव टू एंड कर देंगे, इसे हम डिस्टेंस का converter नाम दे देंगे। टैब का नेम चेंज करके इसे डिस्टेंस कर लेंगे। फिर से इसकी कॉपी बना लेंगे, move to end, create a copy, okay. इसे हम टाइम दे देंगे नेम, time converter. टैब को भी टाइम नेम दे देंगे। फिर एक और बार डुप्लीकेट करके हम स्पीड का भी एक टैब बना लेंगे। इस वजह से हमें अपना जो टेम्पलेट है उसे बार बार हर पेज पर क्रिएट नहीं करना पड़ेगा नया, हम सिंपली इसे कॉपी कर सकते हैं सेम फॉर्मेट को। इसे भी स्पीड का नाम दे देंगे टैब को। तो ये हमारा टेम्पलेट रेडी है चारों ही टैब्स में। अब हम नेक्स्ट देखेंगे कि Excel का जो कन्वर्ट का Formula है वो काम कैसे करता है बेसिकली। तो मान लीजिए कि मेरे पास यहाँ पर हंड्रेड लिखा हुआ है, ठीक है, हंड्रेड ग्राम से मान लीजिए, और मुझे इसे किलोग्राम में कन्वर्ट करना है। तो इसको कन्वर्ट करने के लिए Excel में एक Formula है जिसे हम कन्वर्ट कहते हैं। कन्वर्ट, यहाँ पर नंबर पूछ रहे हैं तो हम नंबर सेलेक्ट कर लेंगे सिंपली, कॉमा लगाकर फ्रॉम यूनिट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीपल Units हैं, यहाँ पर काफी सारे Units हैं इसके अंदर। तो मान लीजिए हमें इसे ग्राम से कन्वर्ट करना है स्लग में, तो मैं एस जी लिख देता हूँ यहाँ पर, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर ये वैल्यू कन्वर्ट हो जाएगी। कुछ इस तरह से यहाँ पर Excel का जो Formula है वो काम करता है। लेकिन जैसे कि आपने देखा कि हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पर कन्वर्ट करने के, तो ये सारे ऑप्शंस को हम कैसे ऑटोमेट कर सकते हैं। हर बार कैसे, हर बार इतने सारे Units को याद रखना और उसे मैनुअली एंटर करना बहुत ही टीडियस टास्क हो सकता है। तो इसको हम थोड़ा सा ऑटोमेट करेंगे यहाँ पर। तो आइए देखते हैं कि हम कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर यूनिट टैब्स के अंदर मैंने मैंने ऑलरेडी वेट, डिस्टेंस, टाइम और स्पीड के Units को यहाँ पर एक टेबल फॉर्म में डाल रखा हुआ है। तो हम सिंपली इन टेबल्स को कॉपी करेंगे और उसके रेस्पेक्टिव टैब में पेस्ट कर देंगे। जैसे कि मैंने वेट का कॉपी कर लिया और यहाँ पर मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। कॉलम एडजस्ट कर लेंगे इसका कॉलम साइज, इसे और थोड़ा करीब ले आएंगे, इन दोनों को हाइड कर देंगे। अब इसी सेम तरीके से हम डिस्टेंस, टाइम और स्पीड के भी जो टेबल्स हैं उनको भी मूव कर देंगे उनके रेस्पेक्टिव टैब में। तो मैं डिस्टेंस, टाइम और स्पीड का भी कॉपी करके वहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ उनके टैब्स के अंदर। तो दोस्तों मैंने सारे टेबल्स का पेस्ट कर लिया उनके रेस्पेक्टिव टैब्स के अंदर। तो आपको अब लग रहा होगा कि खाली मैंने यहाँ पर चार ही Units दिखाए हैं, डिस्टेंस का, वेट का, टाइम का और स्पीड का। अगर आपको टेम्परेचर कन्वर्ट करना हुआ, वॉल्यूम कन्वर्ट करना हुआ, ये एरिया कन्वर्ट करना हुआ, तो आप कैसे कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं आपको आगे बताऊंगा कि अगर आपको कोई और यूनिट को कन्वर्ट करना है तो उसके Units को आप कहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास वेट के इतने सारे Units हैं, तो आप उसे कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और कैसे यूज कर सकते हैं जब आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो पहले तो हम इन चारों पर काम कर लेते हैं ताकि आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल जाए, उसके बेसिस पे आप दूसरे कन्वर्टर्स भी डेवलप कर सकते हैं काफी आसानी से। तो एक बार हमारे पास टेबल आ जाए तो हम यहाँ पर जो इन्वर्टेड कॉमास हैं उन इन्वर्टेड कॉमास को पहले निकाल देंगे। और आप किस देख सकते हैं किसी किसी यूनिट के लिए हमारे पास मल्टीपल Units दिया हुआ है, जैसे कि जैसे कि ये इंपीरियल टन के लिए हमारे पास यूके अंडरस्कोर टन है और दूसरा जो यूनिट दिया हुआ है एल टन दिया हुआ है। तो हमें सिर्फ एक ही यूनिट चाहिए, तो उसके लिए पहले तो हम कंट्रोल एच प्रेस करेंगे, रिप्लेस के टैब में आ जाएंगे। रिप्लेस के टैब में आके पहले हम सारे इन्वर्टेड कॉमास को निकाल देंगे, इन्वर्टेड कॉमास लिखेंगे, रिप्लेस विथ का ऑप्शन ब्लैंक छोड़ देंगे और रिप्लेस ऑल कर देंगे। रिप्लेस ऑल करने के बाद हमारे सारे के सारे जो इन्वर्टेड कॉमास है वो गायब हो जाएंगे। अब ये सेकंड यूनिट निकालने के लिए हम फिर से फाइंड एंड रिप्लेस के टैब में आ जाएंगे, कंट्रोल एच प्रेस करके। अब यहाँ पर फाइंड what में हमें सिंपली स्पेस देना है और एक स्टार डाल देना है, क्योंकि अगर आप देखें यहाँ पर, अगर हम इस यूनिट को देखें सी डब्ल्यू टी, तो सी डब्ल्यू टी के बाद स्पेस है, तो इसलिए हमने स्पेस दिया। और स्टार देने का मतलब ये कि स्पेस के बाद के जितने भी वर्ड्स हैं वो सारे रिमूव हो जाए यहाँ से। तो हम सिंपली स्पेस और स्टार डाल देंगे। रिप्लेस विथ को ब्लैंक रखेंगे और रिप्लेस ऑल पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से सारे जो सेकेंडरी Units है वो निकल जाएंगे। ये सेम स्टेप हम बाकी के टैब्स में भी फॉलो करेंगे ताकि हमारा जो इन्वर्टेड कॉमा है और मल्टीपल Units है तो वो रिमूव हो जाए। तो एक बार हमने सारे इन्वर्टेड कॉमास और सेकेंडरी Units को निकाल दिया है, उसके बाद हम इसे ऑटोमेट करना स्टार्ट करेंगे। डेटा Validation लगाना होगा ताकि हमारे जो Units हैं, ग्राम, स्लग हो गया, ये सारे यहाँ पर हम एंटर कर सकें इन सेल्स में। तो डेटा Validation लगाने के लिए हम इन दोनों सेल्स को एक ही साथ में सिलेक्ट कर लेंगे, डेटा टैब पर चले जाएंगे, यहाँ राइट साइड में डेटा Validation का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अलाउ के लिस्ट ऑप्शन में से हम लिस्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। सोर्स में अब हम इन सभी वैल्यूज को सिलेक्ट कर लेंगे, सोर्स में ओके प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ड्रॉप डाउन लिस्ट आ गई है, तो यहाँ से हम वैल्यूज को सिलेक्ट कर लेंगे। इसी सेम वे से हम सारे टैब्स में डेटा Validation लगा लेंगे उनकी रेस्पेक्टिव वैल्यूज के लिए। दोस्तों डेटा Validation सेट करने के बाद नेक्स्ट स्टेप आता है हमारा वी लुकअप लगाने का। तो हम अपने कैलकुलेटर की थोड़ा नीचे की तरफ आकर यहाँ पर हम वी लुकअप लगाएंगे। तो यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे इक्वल्स टू वी लुकअप का। हमारी जो लुकअप वैल्यू होगी वो ये यूनिट होगा, इसे सिलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाकर इस टेबल को सिलेक्ट कर लेंगे। तो हमारी जो वैल्यू है जो हमें यहाँ पर चाहिए वो कॉलम टू में है, तो कॉमा लगाकर टू ऐड करेंगे और फिर कॉमा लगा के एग्जैक्ट वैल्यू एग्जैक्ट मैच दे देंगे, जीरो लगाकर ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। तो ग्राम की जो वैल्यू है वो जी है। इसी तरह स्लग की वैल्यू भी हम यहाँ पर निकाल लेंगे वी लुकअप लगाकर। यहाँ भी सेम तरीके से फॉर्मूला लगा लेंगे इक्वल्स टू वी लुकअप, इस वैल्यू को सिलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाकर कंप्लीट टेबल को सिलेक्ट करेंगे, comma two comma zero bracket close और इसकी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। अब ये सेम वी लुकअप formula हम बाकी के टैब्स पर भी लगा देंगे। वी लुकअप लगाने के बाद हम फाइनली अब कन्वर्ट का formula यहाँ पर एंटर करेंगे। तो हमें जो कन्वर्टेड वैल्यू चाहिए वो F5 में चाहिए, तो यहाँ पर हम कन्वर्ट का formula लगाएंगे इक्वल्स टू कन्वर्ट। कन्वर्ट में जो हमारा नंबर है वो यहाँ पर आएगा ग्राम के जस्ट नीचे, वो सेल सिलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाकर फ्रॉम यूनिट यहाँ पर है इसे सिलेक्ट करेंगे और कॉमा लगाकर जिस यूनिट में कन्वर्ट करना है उसको सिलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। तो अभी जीरो आ रहा है क्योंकि यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है। तो ये formula हम सभी टैब में लगा लेंगे, उसके बाद यहाँ पर वैल्यू एंटर करना स्टार्ट करेंगे। कन्वर्ट का formula अप्लाई करने के बाद हम टेबल को हाइड कर देंगे यहाँ से और इससे भी हाइड कर देंगे, या तो आप हाइड कर दो या फिर इसके टेक्स्ट कलर को व्हाइट कर दो, दोनों ही ऑप्शन है हमारे पास। तो मैं इसे भी के लिए हाइड कर देता हूँ और सभी टैब में इन दोनों ही चीज़ों को हाइड कर देंगे। इसके बाद अब देखते हैं कि हमारा जो converter है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो मैं यहाँ पर 5000 ग्राम्स लिख के देखता हूँ और ये स्लग में कन्वर्ट हो गया है 0.34। इसी तरह से हमारा जो दूसरा converter है डिस्टेंस का वो भी काम कर रहा है। 200 मीटर्स को हमने स्टैट्यू माइल्स में कन्वर्ट किया हुआ है और टाइम को हमने time converter के अंदर हमने डे को ईयर में कन्वर्ट किया हुआ है और स्पीड को भी हमने इसी तरह से कन्वर्ट किया हुआ है नॉट में। अब इसके बाद हम यहाँ पर कुछ बटन्स बनाएंगे जिससे कि हम जिस भी converter का बटन प्रेस करें वो converter यहाँ पर आ जाए हमारी स्क्रीन पर और हम इजीली उस पर काम कर सकें। तो बटन बनाने के लिए हम पहले तो इंसर्ट टैब में आ जाएंगे, यहाँ पर इलस्ट्रेशंस पे क्लिक करेंगे, शेप्स पर आ जाएंगे और कोई भी शेप हम सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ से राउंडेड कॉर्नर्स वाला रेक्टेंगल सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो इसे सिलेक्ट करके मैं यहाँ पर ड्रॉ कर दूंगा। इसके अंदर हम शेप फिल दे देंगे, मैं थोड़ा डार्क ब्लू कलर दे दे रहा हूँ, आउटलाइन देना तो दे सकते हैं, या फिर मैं शेप इफेक्ट में आके इससे थोड़ा बटन का लुक दे देता हूँ। बेवल में आके थ्री डी इफेक्ट दे देंगे, राउंड बेवल सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं।
राइट क्लिक करके एडिट टेक्स्ट पर आ जाएंगे और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ वेट कन्वर्टर। फिर इसे थोड़ा सा फॉर्मेट कर लेंगे, होम टैब पर आकर इसे सेंटर कर लेंगे, बोल्ड कर लेंगे। तो एक बार ये बटन बन जाए, इसका हम डुप्लीकेट बनाएंगे कंट्रोल डी प्रेस करके। तो हमारे पास चार शीट्स हैं यहाँ पर, तो मैं इसके चार डुप्लीकेट्स बना ले रहा हूँ। तो कंट्रोल डी प्रेस करके इनके डुप्लीकेट्स बनाने के बाद अब हम इन्हें अलाइन कर लेंगे कुछ इस तरह से। अलाइन करने के बाद इन्हें हम रीनेम कर देंगे। जैसे कि पहले हमने वेट कन्वर्टर लिखा हुआ है, सेकंड वाला हम डिस्टेंस कन्वर्टर लिख देंगे। साइज थोड़ा सा छोटा कर लेंगे ताकि ये साथ में फिट हो जाए। नेक्स्ट बटन को हम दे देंगे नाम time converter और लास्ट वाले को हम स्पीड कन्वर्टर नाम दे देंगे। इसके बाद हम इस बटन पर क्लिक करके राइट क्लिक करेंगे, लिंक पर क्लिक करेंगे और यहाँ इंसर्ट लिंक पर आ जाएंगे। फिर हमारे पास ऐसा इंसर्ट हाइपर लिंक का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे। ये वेट कन्वर्टर है तो हम वेट को सिलेक्ट करेंगे, ओके प्रेस करेंगे। डिस्टेंस कन्वर्टर के बटन पर आ जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, वापस लिंक पर जाएंगे, इंसर्ट लिंक करेंगे, या प्लेस इन द डॉक्यूमेंट के ऊपर आकर डिस्टेंस के ऊपर क्लिक करेंगे और ओके प्रेस कर देंगे। फिर time converter पर सिमिलरली आके राइट क्लिक करेंगे, लिंक पर आ जाएंगे, इंसर्ट लिंक, टाइम सिलेक्ट करके ओके। और फाइनली स्पीड कन्वर्टर के साथ भी वैसे ही करेंगे हम, लिंक पर आ जाएंगे, इंसर्ट लिंक, स्पीड सिलेक्ट करके। अब हमने इन बटन्स को लिंक भी कर दिया हुआ है। अब ये सेम बटन्स को हम हमें बाकी सारे टैब्स में पेस्ट करना होगा, तो इसके लिए हम कंट्रोल बटन प्रेस करके इन चारों ही बटन्स को सिलेक्ट कर लेंगे, कॉपी कर लेंगे और इन चारों टैब्स में पेस्ट करके इन्हें अलाइन कर देंगे जैसे हमने पहले अलाइन किया हुआ था। तो इन बटन्स को मैंने चारों ही टैब पर पेस्ट कर दिया कुछ इस तरह से। तो जैसे ही हम यहाँ पर किसी भी बटन पर क्लिक करेंगे वो हमें उस कन्वर्टर पर ले जाएगा। जैसे कि हम डिस्टेंस कन्वर्टर पर क्लिक करते हैं तो डिस्टेंस कन्वर्टर पर क्लिक करते ही हम डिस्टेंस कन्वर्टर के टैब पर आ जाएंगे। time converter पर क्लिक करेंगे तो time converter पर आ जाएंगे और स्पीड पर क्लिक करेंगे तो स्पीड पर आ जाएंगे। तो अब हमारा ये जो unit converter है बनकर रेडी है। कुछ इस तरह से हमारा unit converter काम करता है। तो जैसे कि मैंने पहले आपको कहा था कि अगर हमें इन चारों कन्वर्टर्स के अलावा और कोई कन्वर्टर बनाना है तो उसकी Units हमें कहाँ से मिलेंगे, हम कैसे उसे ऑटोमेट कर सकते हैं। तो सिंपली मैं एक लिंक दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उस लिंक पर जाकर माइक्रोसॉफ्ट के पेज को एक्सेस कर सकते हो। इस माइक्रोसॉफ्ट के पेज में एक्चुअली सारे के सारे Units हैं जो भी Excel में अवेलेबल हैं, तो आप यहाँ से जाकर उस अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से रेस्पेक्टिव टेबल को कॉपी करके अपने Excel शीट में पेस्ट कर सकते हो और उस तरह से आप उस कन्वर्टर को ऑटोमेट कर सकते हो। हर बार की तरह मैं इस शीट की भी जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां जाकर इस शीट को डाउनलोड कर सकते हैं प्रैक्टिस पर्पस के लिए। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने के लिए मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना चाहेंगे। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल अनऑफिशियल Karyalay को एक्सप्लोर कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.